Hey guys, welcome back. तो यू एस के अंदर Ethereum spot E T F approve हो गया एंड इसी कारण अगर हम देखेंगे इस बुल साइकिल के अंदर हमको इथेरियम ब्लॉकचेन के ऊपर काफी ज्यादा ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है, जैसे जैसे इथेरियम का स्पॉट ई टी एफ यहाँ पर ट्रेड होगा। तो इसी कारण आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इथेरियम के ऊपर टॉप थ्री कॉइन्स या लेयर टू प्रोजेक्ट्स जिनके अंदर काफी पोटेंशियल है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के अंदर ग्रो करने का। एंड ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि स्पेशली अगर आप देखेंगे जब यूजेबिलिटी वाइज हम बात करते हैं तो सबसे ज्यादा डी एप्स आज के डेट में इथेरियम ब्लॉकचेन के ऊपर है। लेकिन इथेरियम ब्लॉकचेन के ऊपर मेन प्रॉब्लम है स्केलेबिलिटी, हाई ट्रांजैक्शन फी, जहां पर एट टाइम जब ज्यादा ट्रांजैक्शन होते हैं, एक ट्रांजैक्शन करने के लिए hundred dollars, hundred and fifty dollars तक भी गैस फी चली जाती है। इसी कारण हमको इथेरियम के ऊपर राइज ऑफ लेयर टूज देखने को मिला, जहां पर वो पूरा इकोसिस्टम इथेरियम के अंदर ही है लेकिन ट्रांजैक्शन फी कम होती है, फास्टर ट्रांजैक्शन यहाँ पर हो सकता है। तो इसी कारण अगर इथेरियम का इकोसिस्टम और बढ़ता है इस बुल साइकिल में और अटेंशन आता है इथेरियम स्पॉट ई टी एफ के बाद, तो ये लेयर टू के अंदर ग्रो करने के चांसेस काफी ज्यादा है। तो हम बात करेंगे कौन से ये top three layer two projects हैं इथेरियम के ऊपर जिनको हम यहाँ पर देखेंगे, साथ में कौन सी रेंज है जिसके अंदर हम बाय कर सकते हैं, कौन से एरिया इंपॉर्टेंट है इन कॉइन्स के लिए ब्रेक करना, उसके बारे में हम बात करेंगे। एंड सिर्फ टी ए नहीं करेंगे, साथ में हम ऑन चेन मैट्रिक्स भी करेंगे ये देखने के लिए कि जो ये तीन कॉइन्स है इनमें सबसे ज्यादा यूज होने वाला कॉइन कौन सा है, ताकि आपको एक अच्छा आइडिया इन कॉइन्स के बारे में यहाँ पर मिले। लेकिन इन कॉइन्स के बारे में हम बात करें उससे पहले हम क्विकली थोड़ा सा bitcoin और इथेरियम का update देख लेते हैं, जहां पर करंटली अगर हम देखेंगे bitcoin की price sixty nine thousand dollars पे चल रही है। एंड जैसा हमने प्रीवियसली यहाँ पर Telegram पे शेयर किया था कि सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स जो है ये अभी क्लोजेस्ट सपोर्ट यहाँ पर बन जाता है। Telegram पे अगर आपने हमको ज्वाइन नहीं कर रखा है तो उसके लिए आ, मैं जो लिंक है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां पर आप ज्वाइन कर लेना, हम रेगुलर चार्ट शेयर करते रहते हैं। तो उस अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे करंटली bitcoin के लिए, जैसे मैं बात कर रहा हूँ bitcoin नई टेरिटरी में, तो यहाँ पर हम sixty to seventy thousand dollars पे हो सकता है ज्यादा टाइम स्पेंड करें, और जितना हम टाइम स्पेंड करेंगे बेटर है, वो अच्छा सपोर्ट बन जाएगा एंड इवेंचुअली हम ब्रेकआउट करेंगे। लेकिन क्वेश्चन ये कि वो ब्रेकआउट को हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि हम सिक्सटी टू सेवेंटी के बाहर निकल रहे हैं। उसके लिए मेन एरिया अगर आप देखोगे करंटली हो ये रहा है, एक यहाँ पर अपर आप ट्रेंड लाइन दे सकते हो जहां पर बार बार bitcoin की price को रिजेक्शन मिल रहा है, जैसे यहाँ पर मिला, यहाँ पर मिला और अभी रिसेंटली यहाँ पर मिला। तो इससे ये चीज क्लियर है कि सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स का जो एरिया है ना वो एक इंपॉर्टेंट है जो रेजिस्टेंस बन रहा है। अगर bitcoin को ब्रेकआउट करना है, सिक्सटी टू सेवेंटी के बाहर निकलना है, तो हमको सेवेंटी के सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर जाना चाहिए। आपको ये वाला चार्ट शो कर देता हूँ, सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर जाना चाहिए एंड उसके बाद वहां पर उसी तरह से रिएक्शन देना चाहिए जैसा हमको करंटली यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मतलब प्रॉब्ली price यहाँ पर जाए और फिर हम यहाँ पर इस तरह से मूव करें, बार बार price ऊपर नीचे जाए लेकिन सपोर्ट जो है वो सेवेंटी पे बने, तो उससे एक आइडिया मिल जाएगा कि ब्रेकआउट हो गया, हम बाहर निकल के और बड़ा मूव जल्दी यहाँ पर आने वाला है। लेकिन जब तक हम सेवेंटी के नीचे रहेंगे तब तक वो लिमिटेशन बनी रहेगी। और जो ब्रेकआउट की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं एक दिन में या दो दिन में ऊपर चले गए, एक दो वीक की कैंडल क्लोजिंग जो है वो सेवेंटी के ऊपर होनी चाहिए, तभी वो चीज कॉन्फर्मेशन हम मानेंगे। एक दो दिन के ब्रेकआउट से कुछ यहाँ पर नहीं होगा। अब सिमिलरली सपोर्ट वाइज अगर हम बात करें तो मेन सपोर्ट जैसा मैं बात कर चुका हूँ फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी है। इसके नीचे वीकली क्लोज तो हमको नहीं देखने को मिलनी चाहिए, और अभी तक अगर आप देखोगे वही चीज हुई है, price जब भी नीचे गई है, ऑल्दो हम एक बार फिफ्टी सिक्स तक भी गए थे, लेकिन वीकली क्लोजिंग देख लो आप फिफ्टी नाइन के ऊपर ही है, और ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। जैसा मैंने बताया माइनिंग कॉस्ट हमने निकाल के शेयर करी थी उससे भी बनता है, और साथ में bitcoin के लिए भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सपोर्ट बनाना, तो वीकली में हमको क्लोज करना है। तो ये तो मेन हमारा सपोर्ट बन गया, लेकिन इससे ऊपर अगर आपको देखना है तो पहला जो क्लोजेस्ट सपोर्ट बन जाता है वो अभी भी sixty seven thousand three hundred का डॉलर्स का एरिया बन गया। एंड सेकंड अगर आपको उसके बाद देखना है तो वो सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर्स का बन जाता है, सिक्सटी थ्री फाइव हंड्रेड से लेकर सिक्सटी फोर का आप मान लो, और फिर हमारा ये लास्ट एरिया बन जाता है। ठीक है, तो this is worth keeping an eye on. ये इसलिए शेयर किया ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि जब ब्रेकआउट आ रहा है आप खुद उसको आइडेंटिफाई कर पाए। इथेरियम की अगर हम बात करेंगे तो इथेरियम में यहाँ पर मेन जो भी ब्रेकआउट का एरिया बन जाता है वो फोर थाउजेंड डॉलर है। यहाँ पर बार बार जाके हमारी लिमिटेशन बन जा रही है। तो इथेरियम के अंदर भी सेम अगर हम फोर थाउजेंड डॉलर को क्रॉस करते हैं, थोड़ा ऊपर जाएं और वीकली में हम फोर थाउजेंड के ऊपर रहना स्टार्ट करते हैं, तो वो फिर एक ब्रेकआउट कंफर्म कर देगा, जो पॉसिबली हमको तब देखने को मिले जब इथेरियम स्पॉट ईटीएफ की ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी। अभी अप्रूव तो हो गया ईटीएफ, लेकिन ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं हुई है। तो फोर थाउजेंड डॉलर्स का रेजिस्टेंस एरिया हो गया जो इंपॉर्टेंट है ब्रेकआउट को कंफर्म करने के लिए, अगर एक दो वीक तक हम ऊपर है फोर थाउजेंड के ऊपर। सपोर्ट वाइज अभी भी जो एरिया है वो थर्टी फोर हंड्रेड का ही एरिया है, जो हमने ये भी Telegram पे शेयर किया था और यही एरिया जो सपोर्ट की तरह होल्ड करा है, तो अभी भी ये वैलिड है। ये पहला एरिया बन जाता है जो I think most probably hold करना चाहिए। लेकिन अगर ये ब्रेक हो गया तो उसका जो नेक्स्ट हमारा एरिया बन जाता है वो थर्टी टू हंड्रेड डॉलर्स का यहाँ पर बन जाता है, जो सपोर्ट वाइज यहाँ पर होल्ड करना चाहिए, थर्टी टू हंड्रेड से लेके थर्टी थ्री हंड्रेड का जोन। ठीक है, तो ये तो हो गई bitcoin और इथेरियम को लेके update. अब नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं इथेरियम के ऊपर top three layer two projects worth keeping an eye on. ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो करेंटली इथेरियम के ऊपर तीन जो टॉप लेयर टूज हैं या रोलअप्स हैं वो बन जाते हैं यहाँ पर पॉलीगॉन, आर्बिट्रम और ऑप्टिमिज्म। तो इन्हीं तीनों कॉइन को हम देखेंगे, जो तीनों कॉइन मतलब ये तीनों के तीनों are worth keeping an eye on, और इनकी बाइंग रेंज की भी बात करूंगा। लेकिन बाइंग रेंज पे हम जाएं उससे पहले एक थोड़ा सा मैं आपको ऑन चेन आइडिया देना चाहता हूं कि जैसे तीनों के तीनों कॉइन अभी यूज हो रहे हैं इथेरियम के ऊपर, इन तीनों में से सबसे ज्यादा यूजेबिलिटी किसकी हो रही है ऑन चेन में, एक्सचेंज की बात नहीं कर रहा, ऑन चेन, तो वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम ऑन चेन कंपैरिजन यहाँ पर करेंगे तो वन बाय वन चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं T V L. T V L means total value lock, कि मतलब कितने टोकन जो है वो ऑन चेन है, लॉक हो रखे हैं स्टेकिंग या बाकी चीजों के लिए। तो उसमें अगर हम देखेंगे नंबर वन पे यहाँ पर आ जाता है आर्बिट्रम, जहां पर three billion dollars worth of T V L है। सेकंड नंबर पे यहाँ पर आ जाता है पॉलीगॉन जो nine hundred seventy eight million पे। ऑप्टिमिज्म को अगर आप देखेंगे एट हंड्रेड सेवेंटी वन पे, तो यहाँ पर थर्ड नंबर पे आ जाता है। मार्केट कैप वाइज देखेंगे तो ये वैसे ओवरऑल मार्केट कैप है जो इतना इस ऑन चेन में मैटर नहीं करता, लेकिन रेफरेंस के लिए मैंने यहाँ पर डाला हुआ है which you can read है। लेकिन नेक्स्ट मूविंग ऑन, अगर हम ऑन चेन ट्रांजैक्शन की बात करेंगे तो वहां पर फिर से नंबर वन पे आता है आर्बिट्रम थर्टी एट मिलियन के साथ। ये ऑन चेन बात कर रहा हूँ, एक्सचेंज की बात नहीं कर रहा, ट्रेडिंग वाली ऑन चेन। सेकंड नंबर पे यहाँ पर आ जाता है Optimism five point nine million पे, और थर्ड नंबर पे यहाँ पर आता है पॉलीगॉन एक सौ छियासी हज़ार पे।
अब उसके नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑन चेन लिक्विडिटी की। तो लिक्विडिटी वाइज फिर से आर्बिट्रम यहाँ पर लीड लीड करता है टेन पॉइंट एट मिलियन पे। सेकंड यहाँ पर आता है Polygon four point nine one million पे। थर्ड यहाँ पर आता है Optimism two point six nine million पे। अब हॉडलर्स की हम बात करें, कितने लोग जो है वो हॉडल वगैरह कर रहे हैं ऑन चेन, तो वहां पर फिर से नंबर वन पे अगर आप देखेंगे आर्बिट्रम आ जाता है one point one eight million पे। सेकंड नंबर पे यहाँ पर आ जाता है Optimism one point one seven which is very close to Arbitrum, and third number पे आता है Polygon six hundred sixty three thousand के नंबर पे। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पर देखते हैं based on everything we see है, यहाँ पर अभी सबसे ज्यादा ऑन चेन मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग लीडिंग चेन इस मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग जो बन रही है वो यहाँ पर आर्बिट्रम नंबर वन हो गई। नंबर टू की अगर आप बात करेंगे तो उसको बेसिकली आप टाइम मान सकते हैं पॉलीगॉन और ऑप्टिमिज्म के बीच में, तो जैसा आपको मानना है उस अकॉर्डिंग आप मान लीजिए, लेकिन सबसे ज्यादा यूज जो हो रही है वो भी आर्बिट्रम। अब नेक्स्ट मूविंग ऑन हम एक इंपॉर्टेंट चीज जो देखेंगे वो है स्टेबल कॉइन का कंपैरिजन, कितने स्टेबल कॉइन इन चेन्स के ऊपर हैं। वहां पर फिर से अगर हम देखेंगे यहाँ पर लीड कर रहा है Arbitrum two point three billion, second number पे आता है यहाँ पर Polygon eight hundred eighty six million, third number पे यहाँ पर आता है Optimism seven hundred eighty five million. अब यहीं पर इन स्टेबल कॉइन्स के हॉडलर वाइज अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर वैसे नंबर वन पे आ जाता है पॉलीगॉन जिसपे थ्री पॉइंट एट मिलियन है, सेकंड नंबर पे आर्बिट्रम आता है यहाँ पर, और थर्ड नंबर पे यहाँ पर ऑप्टिमिज्म आता है फोर हंड्रेड टेन पे। ये हो गई यू एस डी टी की बात। नेक्स्ट बात करते हैं यू एस डी सी की, तो वहां पर फिर से नंबर वन पे आता है Arbitrum one point one billion, second number पे यहाँ पर आ जाता है Optimism hundred sixty two million, third number पे यहाँ पर आता है पॉलीगॉन जो थर्टी थ्री मिलियन से लेके आप सिक्सटी मिलियन के बीच में मान सकते हैं यहाँ पर, तो थर्ड नंबर पे यहाँ पर पॉलीगॉन आ गया। हॉडलर्स वाइज अगर हम देखेंगे नंबर वन पे फिर से यहाँ पर आर्बिट्रम, जहाँ पर अनलाइक यू एस डी टी यहाँ पर ज्यादा हॉडलर्स हैं, four hundred and five hundred forty nine thousand के अराउंड, फाइव हंड्रेड फिफ्टी मान लीजिए। सेकंड नंबर पे आता है ऑप्टिमिज्म हंड्रेड फिफ्टी एट के अराउंड थाउजेंड, थर्ड नंबर पे आता है यहाँ पर पॉलीगॉन थर्टी वन थाउजेंड के अराउंड यहाँ पर। तो फिर से अगर हम यहाँ पर ओवरऑल देखते हैं तो यहाँ पर नंबर वन जो बन जाता है स्टेबल कॉइन्स में वो यहाँ पर आर्बिट्रम बन गया। एंड अगर आप देखेंगे फिर से आप यहाँ पर टाइम मान सकते हैं पॉलीगॉन और ऑप्टिमिज्म के बीच में। तो ऑन चेन मैट्रिक्स वाइज और स्टेबल कॉइन वाइज अगर हम बात करें, सबसे ज्यादा यूजेज जो बन रहा है अभी वो करंटली नो डाउट आर्बिट्रम के ऊपर है, और फिर पॉलीगॉन और अगर हम ऑप्टिमिज्म के बीच में देखेंगे तो वो थोड़ा सा टाई यहाँ पर बन जाता है, राइट। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन हम देखते हैं मार्केट कैप कंपैरिजन कि ये तो बात ऑन चेन की हो गई भाई, price wise, token wise, supplies wise क्या चल रहा है यहाँ पर। तो अगर हम देखेंगे करंटली पॉलीगॉन की यहाँ पर price चल रही है सेवन सेंट्स के अराउंड। पॉलीगॉन का ऑल टाइम हाई था यहाँ पर two dollar eighty eight cent जो दिसंबर twenty twenty one में था, उस टाइम पे आर्बिट्रम और ऑप्टिमिज्म नहीं आए थे।
उसके बाद अगर आप देखेंगे सर्कुलेटिंग सप्लाई है नाइन पॉइंट टू बिलियन की, टोटल सप्लाई टेन बिलियन की। तो ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे टेन बिलियन में से काफी हद तक ज्यादातर सप्लाई जो है वो मार्केट में आ चुकी है। करंट मार्केट कैप देखेंगे तो वो है सिक्स पॉइंट सेवन बिलियन का। यहीं पर आर्बिट्रम की बात करेंगे तो टोकन price है one dollar nineteen cent, all time high था two point two six dollar जो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में बना था। Circulating supply two point six billion, total supply is same like Polygon ten billion और मार्केट कैप जो है वो three point one billion dollars की यहाँ पर बन जाती है। थर्ड अगर हम देखेंगे ऑप्टिमिज्म की, यहाँ पर टोकन price है five point two point five six dollars, all time high four point six nine dollars बना था मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में और यहाँ पर अभी सर्कुलेटिंग सप्लाई है वन बिलियन, लेकिन यहाँ पर टोटल सप्लाई जो फोर पॉइंट टू बिलियन है, मतलब आधे से कम compare to Polygon and Arbitrum यहाँ पर बन जाती है। मार्केट कैप जो है वो टू पॉइंट एट बिलियन है। तो यहाँ पर मेन एक अगर हम देखेंगे ओवरऑल टोटल सप्लाई और सर्कुलेटिंग सप्लाई का कंपैरिजन वाइज देखेंगे तो पॉलीगॉन में ये चीज़ है कि ज़्यादातर टोकन जो है वो मार्केट में आ गए हैं। ये चीज़ अभी आर्बिट्रम और ऑप्टिमिज्म में हुई नहीं क्योंकि दोनों नए प्रोजेक्ट्स हैं, तो आने वाले टाइम पे ये और टोकन आ सकते हैं, ज़्यादा यूजिबिलिटी होना इनके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो थोड़ा सा एक नेगेटिव हो जाता है। लेकिन still compare to total market cap अगर आप देखेंगे, पॉलीगॉन इतना पुराना है, इतने टाइम से यूजर है, मतलब सबसे पहले आया था, कॉम्पिटिटर और भी थे लेकिन यूजिबिलिटी ज़्यादा बढ़ी। आज की डेट में मार्केट कैप है सिक्स पॉइंट सेवन बिलियन और जो दो नए टोकन यहाँ पर आए हैं वो ऑन चेन भी यहाँ पर या तो लीड कर रहे हैं या सेम कंपैरिजन में यहाँ पर रन कर रहे हैं। उनका मार्केट कैप भी थ्री पॉइंट वन बिलियन के अराउंड है, चाहे आप आर्बिट्रम एंड ऑप्टिमिज्म को यहाँ पर देखेंगे तो डेफिनेटली शो करता है कि इन दोनों के दोनों के अंदर आर्बिट्रम नंबर वन, सेकंड आप ऑप्टिमिज्म को मान लीजिए और वो टाई मान सकते हैं पॉलीगॉन के साथ कि काफी पोटेंशियल है तीनों के अंदर ग्रो करने के लिए। लेकिन on chain I wanted to give you an idea कि देखो मार्केट में price वाइज क्या चल रहा है जो हर कोई देखता है, लेकिन इसी को कंपेयर ऑन चेन में करो कि ऑन चेन कौन जीत रहा है, वो भी एक आइडिया मिले। क्योंकि अगर price वाइज देखोगे एक तरह से मार्केट कैप वाइज तो वो तो पॉलीगॉन जीत रहा है, लेकिन ऑन चेन वाइज कौन जीत रहा है, आर्बिट्रम माना ऑप्टिमिज्म सेम लेवल पे ही है यहाँ पर। तो that gives an idea कि इन दोनों के अंदर भी काफी अच्छा पोटेंशियल है। लेकिन I wanted to give you an outlook, तीनों के तीनों कॉइन जो है definitely are worth keeping an eye on, क्योंकि अभी इतना ऑप्टिमिज्म में फिर भी price मूवमेंट आया, आर्बिट्रम और पॉलीगॉन में इतना ज्यादा आया नहीं है। तो जैसे और अटेंशन होगा इथेरियम ब्लॉकचेन के ऊपर और और ये चीजों को डेवलप करेंगे तो हमको और यूजेबिलिटी देखने को मिल सकती है। अब अगर हम ये तीन कॉइन टॉप थ्री कॉइन्स जो है हमने पिक किया, अगर इनको बाय करना है तो कौन सा रेंज देखें, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं <clears throat> ये कंपैरिजन चार्ट भी अगर आप चाहें तो पॉज करके स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं, मैं Telegram पे भी सेंड कर दूंगा। तो अगर हम यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं पॉलीगॉन की, तो पॉलीगॉन के लिए अगर आपको यहाँ पर बाय रेंज देखनी है तो करंटली आप बाय रेंज यहाँ पर जीरो पॉइंट फोर डॉलर से यहाँ पर जीरो पॉइंट सिक्स डॉलर्स का रेंज देख सकते हैं। वैसे I think शायद जीरो पॉइंट सिक्स के नीचे आया भी तो छोटी सी विक ही यहाँ पर होगी, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन काफी क्रूशियल ट्रेंड लाइन है जो काफी टाइम से बन रही है, तो ब्रेक होना इतना आसान इसका नहीं है।
एंड मेन प्रॉब्लम ये कि एक जो मेन रेजिस्टेंस है ना जो बार बार पॉलीगॉन को रोक रहा है वो यहाँ पर वन डॉलर का है, जिसके ऊपर अगर आप देखेंगे सारे के सारे major moving averages E M A वो सब यहीं पर बैठे हुए हैं। तो जब पॉलीगॉन यहाँ पर वन डॉलर का एरिया ब्रेक करके ऊपर सपोर्ट बना लेगा ना, तो वो फिर एक ब्रेकआउट का पॉइंट बन जाएगा कि अब हम ऊपर नए लेवल्स पे जा सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर हम इसके नीचे रहे तो यहाँ पर हो सकता है हम काफी टाइम तक फ्लक्चुएट करें, और वो फिर आपके लिए अगर आपको डॉलर कॉस्ट वगैरह करना है तो ये रेंज आप देख सकते हो। तो ये हो गई पॉलीगॉन की बात। नेक्स्ट मूविंग ऑन हम बात करते हैं आर्बिट्रम की। तो आर्बिट्रम के लिए अगर आपको बाइंग रेंज देखना है तो वो यहाँ पर आप देख सकते देख सकते हो जीरो पॉइंट नाइन डॉलर से यहाँ पर वन पॉइंट टू डॉलर्स का रेंज, यहाँ पर करंटली वन पॉइंट टू पे चल रहा है, तो थोड़ा सा इसको नीचे देख लेना, ये मतलब वन पॉइंट वन या जो लगता है। तो ये रेंज बेसिकली आप देख सकते हो बाइंग वाइज अगर आपको यहाँ पर देखनी है। एंड इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस है आर्बिट्रम के लिए ब्रेक करना, जहाँ पर फिर हम ब्रेकआउट मान सकते हैं, वो यहाँ पर बन जाता है वन पॉइंट फोर डॉलर्स का एरिया। जब हम इस एरिया एरिया को ब्रेकआउट करेंगे, यहाँ पर सपोर्ट बना लेंगे, तो वो एक एक्चुअल अच्छा मूव होगा जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि और फर्दर ब्रेकआउट हमको देखने को मिले। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पर ऑप्टिमिज्म की, तो ऑप्टिमिज्म के लिए कौन सा बाय एरिया बन जाएगा? तो यहाँ पर दो बाय एरियाज हैं। सबसे पहला एरिया जो बन जाता है वो one point two point one dollar से लेके यहाँ पर टू पॉइंट फाइव डॉलर्स का बन जाता है। लेकिन इससे बेटर एरिया जो बन जाएगा वो बन जाएगा यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स से लेके टू पॉइंट वन डॉलर्स के बीच में। ये दो एरियाज हैं और इसमें से ये वाला थोड़ा रिस्की हो सकता है, ये वाला थोड़ा मैं बेटर मानेगा। क्यों? क्योंकि Optimism unlike Arbitrum and Polygon काफी अच्छा मूव कर चुका है ऑलरेडी ऊपर, तो इसमें करेक्शन के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं। तो इसी कारण से नीचे वाला जो बोल रहा हूँ one point six to two point one, ये थोड़ा बेटर रहेगा। एंड अगर ब्रेकआउट वाइज हम देखेंगे तो अभी करंटली मेन जो रेजिस्टेंस बना हुआ है ऑप्टिमिज्म के लिए वो थ्री डॉलर्स है। जब हम थ्री डॉलर्स के ऊपर जाएंगे तो फिर वो एक्चुअल एक मूवमेंट मान सकते हैं कि हम उसके ऊपर निकल, जैसे खुद ही देख सकते हो, देखो थ्री डॉलर्स में वैसे ही बना हुआ है, सारे मूविंग एवरेजेस भी यहाँ पर है, तो इस अकॉर्डिंग आप देख सकते हो। तो ये कुछ बाइंग रेंजेस है जो आप इन कॉइन्स की देख सकते हो। और फिर ये तो मैं अपने एक्सपीरियंस में गाइस शेयर कर रहा हूँ, I can be hundred percent wrong, हो सकता है मेरी बाइंग रेंज पे आप बाय करो और price और नीचे चले जाए, इसलिए मैं तो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, आप खुद की रिसर्च जरूर करना है इनको बाय करने के लिए। कल को ये मत बोलना आपने ये रेंज बताई थी देखो ऐसा हो गया, अपना स्टॉप लॉस वगैरह लगा लेना। हर किसी का ट्रेड करने का तरीका अलग होता है, लेकिन एक थोड़ा सा आपको आइडिया देना था on chain comparison versus market cap wise और चार्ट्स में क्या चल रहा है, ताकि आपको एक आउटलुक मिल जाए। एंड ये लेयर टू प्रोजेक्ट्स जो है उनको भी फिर आप रिसर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है यहाँ पर ये जो तीनों कॉइन्स है, इन तीनों कॉइन्स में से ज्यादा पोटेंशियल आपको किस पे लगता है? क्या आपको पॉलीगॉन पे लगता है, आपको आर्बिट्रम में लगता है, या ऑप्टिमिज्म में लगता है, या कोई और आप लेयर टू देख रहे हैं जिसमें आपको लगता है ज्यादा पोटेंशियल है? Do let me know. अगर आपको रैंक करना है वन टू थ्री इन तीनों लेयर टू में से, तो आप कैसे रैंक करोगे? फर्स्ट कौन होगा, सेकंड कौन सा होगा, थर्ड कौन सा होगा आपके ओपिनियन में? Do let us know. And I hope आज का वीडियो जो आपके लिए यूजफुल है और कुछ नया सीखने को मिला है यहाँ पर। अगर सीखने को मिला है तो please do like, do subscribe, it always keeps us motivated. And comments में डाल देना जो भी आप सोचते हो। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.